अरे खाने के सोकिनो, मेरे चैनल में वापन सापका स्वागत है, आज की रेसिपी एक एग ऐसी रेसिपी है, जिसे बहुत से लोग पसंद करते हैं, बट मेरी एक नीजी रेसिपी है, जी हाँ, आज हम बनाने वाले हैं मूंग की डाल का ढोकला, तो स्टार्ट करते हैं मूम की डाल कर ढोकला बनाना तो हम इसको दो घंटे के लिए भिगा के रखेंगे दो घंटे बाद हम इसको ओपन करके ग्लैंड करेंगे मिक्सी में मैंने इसमें बडर मिलक का एड़ किया है तो अच्छे से ग्लैंड किया है हमने यह हमारा पेश्ट बनकर तयार हो गया है तयार तो हो गया अब इसको आपको चम्मत से देखना है अच्छे से पैन में डालके अलग से तो इसके लिए हम तड़का तयार कर लेते हैं तड़के में हमको रिफाइंड चाहिए करी पत्ता, राई, धनिया, हरी मिरच, हल्दी, नमाग, स्वाधनसार, मिरच यह सब हमको मिक्स करना है अच्छे से भूनना है इसके बाद जब अच्छे से भून जाए तो उसी पेश्ट में हमको इसको एड करना है हम टू टाइट से आज ढोकला बनाने वाले है तो यह हमा जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें इनो एड करेंगे एक पैन में हमको तयार करना है लगा कि अच्छे से पेश्ट पे और इनो डाल कर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद जिसमें हमने जिस पैन में हमने ओईल लगाया है तो इस पैन में हमको इसको अच्छे से पेश को डाल देना है यह हमने डाल दिया है तो हमारा धोकला अभी हम इस पे गैस पे रखने वाले है तो गैस में हमने पानी रखा है कड़ाई में उसके उपर एक कवर रखा है जिसके हम इस पे स्टैंड पे हम उसको रखेंगे धोकले को इसके बाद हम इसको ढख कर रख देंगे उसके बाद हम ओ स्टो टूकला बनाया है तो टूटाइप और कर देख लिजिए यह हमने थोड़ा तड़का लगा के तयार किया सेकंड वाला हम स्टारीकी से तयार करेंगे तो हमारा कर नुए तो जो हमने डोकले का वह रेसिपी तयार किया था तड़के सब्सक्राइब अलग से तो हम इसमें वो डाल देंगे धनिया हरी मिरज का यही वाला तड़का सेम तड़का हमारा आप इसको ग्रेंट सोस के साथ कड़ी के साथ किसी की भी साथ आप इसको खा सकते हो मुझे तो काफी टेश्टी लगा मैंने आज खाना ही नहीं खाया सुबा सिर्फ यही खा है ढुकला मुण की डाल का तो हम सेकिंड़ पार्ट अभी स्टार्ट कर लेते हैं में मजेना इसमें अप्छ निया रशाम है तो फाहम शह स्य weird Hayır रहे हैं को ाटेख लएज आप अचछे से घर कर रहे हैं तो हम इसको चनदर ₹छ झलग प्रची करूँ को मिरहाई इसके बाद हम इसके लिए भी तड़का तयार करने वाले हैं इसमें हमको चाहिए धनिया हरी मिरच रही करीपत्ता तो हमारा ढोकला 15-20 मिंट हो चुकी है तो देखिए हमारा ढोकला तयार हो चुका है को छाहिए है सिंपल वाला कि इसमें हमने कुछ नहीं यार किया है बस इसको कटिंग करेंगे जिस साइस में आपको कट करना है बरफी कट में त्रаксим Similarly जो भी आपको अच्छा लगए इसमें आप इसको कर सकते हैं तो कटिंग हमारी तयार हो को पता ही है सब आपको तो बताने के जुरुत नहीं है क्यों कि आप हमारे स्मार्ट फ्रेंड जो है तो तड़का हमारा तयार हो चुका है इसमें हमने जो कटिंग किया हुआ डाला था वह अच्छे से मिक्स करेंगे फ्राइ करेंगे ब्राउन होने तक भी भून सकते आप इस अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक बटन को हिट करना ना भूले और इसी तरी की मस्ती से भरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू